तो चाहिम भाई एक पीरे होगी बाकी सारे जो बाकी सारे स्टूरेंट जिसमें भी हैं उसमें से किस-किस नहीं बहुत डिसकेशन को वालेकम स्लाम जैन भाई एक लेवर कर दें अलहम्दल्र ठीक ठाक में का वकल आपना बहुत जल्दी-जल्दी कर रहे थे ना एक सरे लगा वालेकम स्लाम खारूबाई इस लेवल तक पहुंचता ना कि मैं सब को मिठाई किला सकता तो जरूर किलाता कोई निगोने मिठाई हो गई या आपकी साजी कोई बात नहीं मुस्ट विल्कम सर इसलाम अबाद आजें आजाएंगे इंशालला इसलाम अबाद भी आजाएंगे टेंशन ना ले आए सर आपको तो मैंने स्पेशल दावट देनी है आपाएं तो सही अब आने की जूरत नहीं है वैसे भी हम विर्चौल इसिस्टंट का कर रहे हैं तो आउनलाइन तो करी रहे हैं तो आउनलाइन सारे काम करें पिर अभी ये भी ठीक है बूट हो गया इरफान साब पहले आप ये बताएं कि आप कहां गुम थे दो तीन दिन से चलो इन कहां अब अब आप ये विए फरोग भाई असल में कर साइनमेंट थे गोट टेकनिकली काफी बड़ी सारी उदर का बहुत बदी था तो बड़ी मुशकल से आज थोड़ा फ्री हों तो मैंने गास लाजमी जॉइन करें हां आप लोगो सब्सक्राइब करें स्टार्ट टाइम हो गया है क्योंकि ये दस बज़ के बीस मिनट पर हम क्लास स्टार्ट करते हैं जैन साथ की वज़ास से और जैन साब आज पहले आए हैं तो पूछने लगए हैं लाह उत्पर टोड़ा बलाओ जैन मैं स्क्रीन शो कर वादे और स्टे हां क्या बात है एक ना फरुद बाई जिन्दा बात जिसने दुटार्ट टॉप में नहीं किया जी सार मैं लैप टॉप यूँ जरा स्क्रीन शेयर फरमाएं लेकिन कल की क्लास मैंने नहीं है टेंड की और मैंने वो अभी यूट्यूब से लेक्चर देखा भी नहीं है परस बस करसर जे ना वो स्लो स्लो मूफ करवाएगा ठीक है अजयन बाई इतनी स्वीड में लगे वे थे कि हो सारा कुछ यूटता जा रहता था अजल में कल क्लास ही लेट बोत होगी थी पता है आपको बारह मच के बीस मिन पर खाथ लागाएग अच्छा बहुत लंबी शुरू कब ही थी दश्बचे यह यह चुरू सवादस ही होगी और सठ अट तक लिए थी खाथ लिए जा शुरू के लिए यह शुरू कपर गया है सवारियां सो भी गई थी ना जी एसन भाई करें स्टार्ट करूए एक लेपटाप करते होते हैं यह उस तरह से स्पीड बने लिए फिर फिर भाई कलास में थोड़ी सी साथ साथ नहीं इंटर्टेन्मेंट के तौर पे थोड़ा सा सबको जगाते रा कीजिए ना सो ना जाए कोई भी थाके पूरी कंसेंट्रेशन से लोग बाई आप नहीं थे ना चले इंचला अभी हैं आई तो नहीं बोड़ होने चले हसन भाई स्टार्ट करें हां जी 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 हम टैंगें बिसमिला पढ़ कर रहा है बिसमिल्ला बड़के जी जी जान भाई पर वाय जडरा इनको देखतें हैं आज अच्छा जी इसमें आपने इसको ना sign up करना है हसन बाई sign up ये बिल्कुल free है 30 days के लिए ये दे रहे हैं आपने इसमें अपना email मैंने अर्ड़ी मैंने अब sign in कर दिया ये मैं main dashboard पर आ रहे हैं ठीक हो गया चलो good हो गया आपने ये किया हुआ है तो आप फिर ऐसा करें आप जाएं गूगल में जाएं इसको छोड़ने निया टैप खोलें और गूगल में जाएं आगया सर्थ जैन बें को एक्सपेंडर करवाएं और एक्सरे करवाएं जी जी Amazon suggestion expander लिख इलियम टैन भी लिखें Amazon suggestion expander ये आगे है आगे हुआ है इस पर क्लिक करें ये आगे अजी इसमें आपना ये इसका जो आप extension है ना पहले नमबर पर क्लिक करें इसको extension को आपने इसको एंड कर लिए इसको छोड़ दें इसको छोड़ दें ने टैप में जाएं पहले Amazon खोलें अच्छा मेरे पास और डी extension है डाउनलोड हुआ है दांलोड है वह दावलोड है चलो ये भी हुआ है ठीक है अच्छा ये आप अब चलो ये भी हुआ है आप ऐसा करें फिर आप जाएं Google में जाएं लेगे सर लियाँ टैन extension लगाएं वो भी हुआ हुआ से एक्सरेय लगा हुआ थे ने वी क्युक्सेट हैं अच्छेक करें देखें लो कि ह्हुआ हुआ वैसे चलो हो गिया तो शोर हो रहा कहांप़ है यह सर ली अरुज हैं झीक्रणिस्ट हुआ हुआ है थीक है जिया आप फिर बैठे हैं पिछली सीडले जी किसी और पार को आने हैं उसको नहीं पास है बैद के बाद के बाद के बाद के बाद है इनके ले लेख लेख अ कोई और आज़ है कोई और आजाए इर्फान बाई एक लैपटॉप नहीं है अकॉडिन तो एमाज़ों भाई जिरे मुझे एक मिनट लैपटॉप को जॉइन कर लेने दें मैं अभी आपके बास आयता है इसके इसके इलावा कोई है लैपटॉप पर तो बोलें भाई बिलावल बाई और बाकी जो बिलाज हीजे का ये सब की हल्प होगी सबको बताया जाएगा इससे आफ एमने कर लिए और मैंने राध को कर लिया था सारे को चाहिए और जिस किसी का नहीं हुआ तो अजाए बाकी साथ का हो गया है अच्छा मलिक जवाद साब का होगे मिस इरम सिदीकी का होगे मौमद बासित का होगे आप लोग बताईए आप सबका हो गया है चलो फिर इरफान साब आते हैं दो मिनिट में नहीं सब कहते हैं तो फिर में वो अंस्टाल करके दुबारा से कर लेते हैं कोई शूर नहीं चलो बूड होगे काफी लोगं के पास होगे चलो इरफान साब आ रहे हैं तो अभी करते हैं वालेकुमस्सलाम जनाब इम्तियास साब आ जाए ना ठीक है भई जब भी आजाए जिसका लैटाप आजाए काल आए परसों आए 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 मैदान में और जहां समझ नहीं आती आप हैल्प लें नहारी लें कलास की लें सब की लें और बेजिजक आएं और काम करें इर्फान साब जी इर्फान साब आप की स्क्रीन शेयर हो गई है और आप गूगल ओपन करें और उसमें जाएं अमाजोन ओपन करें सबसे पहले अमाजोन में जाएं इसके डिलिवर टू की मार्किट चेंज करें इधर कोई एडरेस दें अब सर्च करें क्या देना है क्योंकि ये मार्किट कौन सी ओपन है पहले ये भी बताएं ज़रा ये जो आपका अमाजोन लिखा हुआ है न डिलिवर टू पाकिस्तान की लेफ्ट साइड पे ये बता रहा है और वो आपका बता रहा है कि कौन सी मार्किट प्लेस ओपन है आपके बास इर्फान सर आपकी अवाइस नहीं आ रही है आपकी अवाज नहीं आ रही है अपना हसन भाई जैन भाई इंट्यास भाई देखें जरा केबाद खान चेक करें सही हो रहा है काम गलत हो रहा है अवाज तो नहीं आ रही तिल्कल नहीं आ रही हो आपके बोले तो अगले जागते हैं और रात बही काफी सवारी है जो नहीं सो गई दी ओगे जब कलास एंड हुई है मैस्जेस देखें मैंने कि सर जी बास कर दे नीदा आ गई है नीदा रही है उपर से घुजर रहा है अपना इर्फान भई आप ऐसे करें आप मुबाइल से भी जॉइन कर लें चलो बोलते हुदर मुबाइल से रहिएगा इदर काम जो है आप इससे करते रहिएगा लैपटॉप से वो फिर इजी रहेगा क्यूंकि ऐसे कम्यूनिकेशन नहीं होगी तो फिर कुछ समझ नहीं आएगा एमाजोन में जाए ना सबसे पहले वो एमाजोन जो ओपन किया था उसमें एक गलती है तो वो दरा इमत्यास सब देखें इसको क्या गलती है बागी भी सब देखें दरा बताएं इन्होंने में खैल से उपर पॉस्टल कोड नमबर नहीं डाला उनाइटिट किंग्डम के लिए इसका जो कोड है ना वो ए सिक्स्टीन एएन बंडल इस कोड कुगल में सब्सक्राइब आप ये कोड आप ये कोड डाल दें मैं ये कोड बता रहा हूं ये उत पर जाके ना उसको क्लिक करें जहां पर लिखा ना यह ये इसको निचे लाएं आप लिखें इस पर कोड आप लिखतें जनाब्य अली इ इसक्स्टीन लंडन ये इसक्स्टीन एन आ जाएगा उसको अपलाई फिर कर दीजेगा ये आप कैप्स में डालें सर कैप्स लॉग बढ़र कैप्स कैप्स में डालिए अपलाई अपलाई इसमेश पही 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 आता है कही स्पेस भी आता है मम ट्राथसाथ पताए स्पेस नहीं आता और गल्थी आप पक्ड़ने सब या सर ये यूएस आपने सर यूएस किया हुआ है आपने उपर लंदन का डाल रहें नीचे भी लंदन का लेक्टर यूनाइट किंग्डम करें हाँ हाँ एमाजान डाट को डाट फिर आएगा यूके ये बिलकुल जबदास ये चीज़ इंद्धास आपने बताया है बई ये एमाजान सबसे पहले अमेरिका भी बना था और एमाजान जब अकेला आता है तो इससे मुराद है कि आपकी अमेरिकन मार्किट ओपन है ठीक है यानि कि आपने अमेरिका का टिकट लिया हुआ है आपके पासपोर्ट आपके हाथ में है लेकिन आप जनाब लाइन में लगे हुए है यूके वाली फिलाइट के समझा गई है तो ये सीन था अब यूके आगए आप डालें जी इसिक्स्टीन ए-न वही वाला कोड इधर भी अप्लाई करते है इधर जरूरत नहीं है बस आटो चल जाएगा नीचा जरूरत नहीं है खुदी हो जाएगा आप तो प्लोर डालगे है जी जी ओके है जी ये सबसे बड़ी गलती होती है और सबसे पहली और सबसे आखरी गलती यही होती है कि जब भी कहीं मसला आ रहा हो समझ ना है तो आप इस पे नज़र मारें कि कहीं ये हमारे पास क्या सीन हुआ घड़ा है ठीक हो गया अभी अब यहां आप आमाजान आमाजान में सर्च करें आप एक चीज दिखाता हूँ ना फिर नेक्स जबते हैं आमाजान में सर्च करें आप टावल लिखें या आईस क्रीम स्कूब लिखें कुछ लिखें ती ओ डवल यूई या लिख दें कुछ भी लिख दें जी बस इदर रूख जाएं इंटर नी करना देखें अब यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नह बस यह दस रिजल्ट आपके बस टैन रिजल्ट शो रहे हैं ऐसे हैं रिफान साब जी बिलकुल ऐसे हैं चलो गुगल में जाके लिखें एमजान सजेशन एक्सपेंडर जी बिलकुल इसको आप क्लिक करें इसमें पहला लिंक ओपन कर लें यही बाला जी जी अब यहां पर एड जी बिलकुल कर दें जी एड कर दें इसको बाकी लोग जो देख रहे थे करसर कह रहे थे कुछ लोग स्लो है तो जिनकों कोई इशो तो बता दीजिएगा ताकि उसको दोबारा रिपीट कर देंगे कहीं पर लेकर हो जाएगा और यह सजेशन एक्सपेंडर आएगा उसके सामने ही है जहां यह एड टू क्रोम लिखा हुआ था बलू कलर का ठीक है एक्टिव तो उसमें आपने क्लिक करना है वह एड हो जाएगा और यह एड आपका रिमूव में बदल जाएगा इतनी सी बात है जी अब चलें उपर आपकी डीपी की लेफ्ट साइड पर जो हैमर खड़ा है नीचे नीचे आपकी डीपी जाएगा जी लेफ्ट साइड डीपी की लेफ्ट जी इसको एक्सेंशन कहते हैं देखें इसके उपर रखें कर सब्सक्र एक्सेंशन लिखा हुए नीचे हैं इसको पिन करें जो ये एम जे सजचन का ये जो फोर आइरो हैं इसको उपर-उपर खड़ा है एम जी सजचन एक्सBender इसको पिन करें पहले लाइट था अब पिन है तो ये बिलू हो है के बाद खान जी जी सर समझ आरी है यह बलू हो गया जब भी आप inатов होती है यह दिया कोई extension आपकी तो ब्लैक और वाइट में होती है जब उसको आप फिन करते हैं तो वह कलर्फुल हो जाती है बलू हो जाती है जी नेक्स चलें, आप वहीं जाएं आपने अपने अमाजोन में अब इसको एक मर्टबा रिफ्रेश करें पेज को उधर से लागें जार रिफ्रेश करेंगे रिफ्रेश करें, जी बिल्कुल अब इसमें वही आइस्क्रीम स्कूल लिखें बस ठीक है, अब देखें, देखें अब कितने रिजल्ट्स आ रहे हैं एक्सपेंड हो गए है ना, एमजी सजेशन एक्सपेंडर लगाने से वो हमें सजेशन दे रहा है, उसने हमें बहुत सी सजेशन दी हैं जिससे हमारी रेंज एक्सपेंड कर गई है, बढ़ गई है जो पहले रिजल्ट्स थे, उससे बहुत ज़्यादा बढ़ गए चलो जी, अब जलें गूगल में सर जी, एक सवाल जी, जी जी, सर सर जी, ये जो जो सजेशन एक्सपेंडर के जो रिजल्ट हैं, ये कल भी आपने का था, मैं साइध कल बताऊंगा कि त्री कलर्स में हैं सर जी, रेड, गरीन और ब्लैक तो वाट इट शो सर ये शो ऐसे कर रहा है के कलर्स को छोड़ने, मतलब ये जो ब्लैक और वाइट वाले थे, वो आपके पहले थे जो फिस्ट में शो रहते, और ये इजाफी शो रहे हैं, जितना कलर्फूर एरिया है जी, वो तो कल कलियर यानि तीन गुना अब बस वही बात, बागी कोई खास नहीं है अगर सेम कलर में होंगे ना तो हम डिफ्रेंट शेट नहीं कर पाएंगे अब हमें पता चाला के वन, टू, ट्री, पॉर पॉर कॉलम्स में हमें इतने जादा जो है हाँ जी, जी, बोले मुहमद जी, जी, अब प्रॉत है, जी, जी जी, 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 बात कर रहा था कर था कि यह वाले जो ओर रहा है ना यह जो वाइड थे जब हमारा एकस्पेंडर नहीं लगा था तो यह वाइड तो वही थे यह आ गये अब जो चेंज आया है, इसमें ये देखें, ये कीवर्ड बिफोर, ये वर्ड देख रहे हैं टॉप पे ये वाला सारे, सब लोग आ रहा है ना, ये उसने सेगरिगेट किया हुआ है, ये कीवर्ड बिफोर हैं जहां तक है, जो पिंक आ रहे हैं, डेन आपके ग्रीन आ रही ह है, जो हमारा में कीवर्ड है, वो बिफोर आ गया, और अदर्ज में दे रहा है, जैसे हमारे कोई है, ये ये यूज़ हो रहा है, ये उसने नेक्स केटेगरी में उसको शामल कर दी है, यह इस तरह साथ कुरूसे अपने अंदर ही दे दी हुए, जी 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 ये देखें जी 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 बिलकुल, ऐसे ही है, ये ये कीवर्ड भी फॉर है, आफ्टर है ठीक है, उसके बाद अदर है, मनलब किस केटेगरी में आपने जाना है, आप उस केटेगरी में जाएंगे डिरेक्ट या आपको, आपके माइंड में होगा ना, आपका कीवर्ड, वाइट में इपने इस आप से कर दिया है जी ओके सब्सक्राइब कर दिया जी ओके ज आ गया जी गुगल में जाए और करवाएं और हिलियम 10 का का अकाउंट नवाएं जैन भाई जी इसमें हिलियम 10 लिखें जी इलियम 10 जो ना एक्स रे एक्स टेंशन एक्सप्रे जैन भाइ पहले हिलियम 10 का अकाउंट से एक्टिवेट कर रहा है पहले हिलियम 10 का अकाउंट पर अपन करें यह एड्स वाले निचे है जब भी कोई भी आप वेबसेट उपन करते हैं जिसके साथ लेबसेट पे आड लिखा होता है उसको उपन ना किया करें सब्सक्राइब करें अब्सक्राइब करते हैं और इसमें मैंने कल भी बताया था कि अगर आपके पास आप सेरीब्रो ज्यादा यूज़ करते हैं आप कर रहे हैं तो आपको चाहिए ज्यादा मतलब अकाउंट चाहिए हैं क्योंकि इसके लिमिटेशन होती है तो उसके लिए सरा आपने का था कि फर्दी नेमली लेकर रैंडमली कोई भी मतलब जीमेल देते हैं आप नाम लिख आगर जीमेल भी अगर रैंडमली कोई दे देते हैं तो वो मान जाता होता है ठीक है कभी कबार वो ऐसे होता कि अगर एक जीमेल है वो आल्रेडी यूजड हुआ हुआ है तो वो नहीं मानेगा उसको नहीं एकसेप्ट करेगा दूसरे पर एक्टिवेट हो जाएगा साइन अप हो जाएगा गेट स्टार्टेड सेव कर लें हुआ है यू एकसे अर Bent感じ एकसाइगा मैंननि एकसाइग करेंकि यूँ इस हो सब्सक्राइगा उस्टाइग पन्सक्राइग करेंकि लिए जाएगागा अ है क्ष्ग्धी करेंकि लिएगागा है लुँथै Howard樣 इनफुलिक मुझा तर निंवे अभी है तर अग किन्युक नेक होना अभी ति चाहिए क्टि एूल लुट अगरघ्लुन्तhand OP SPEAKER? Sell a central account की बाग करें, not know Then again, Google अब इनकि एक्स्टेंशन लगवाएं जी, जी Google में जाएं Google में जाएं Helium 10 extension लिखें जरह Helium 10 यह नि उसके आगे extension लिखें, बेस्टेंस देखें निचे आएं जरह करें क्लिक इसको ठीक है डाउनलोड करें इसको वो एट्रुक्रोम जी ठीक हो गया यह बिल्कुल सिंपल है बाकी स्टुनेट्स भी यह दूसरे भी जो हमारे मतलब क्लास का लोगा है कोई इतना मुश्किल नहीं है बड़ा एजी है आप जब मतलब सिर्फ इसको एक तफ़ा लिख लें अपनी कापी पर यह नोट बुक पर जिसके भी नोट्स बगरा लें तो आप खुद भी आड़ कर सकते हैं आप यह जरा बताएं ताके बाकियों के रुवियन हो जाएगी बताते जाएं मैं सास्तर करें जैसे कि आइस क्रीम कर लें आपने कौन सी हाँ चीक है और जो एक्स रे लगता होता है वो नीश पर लगता है मार्किट पर लगता है किसी भी की वर्ड की मार्किट पर लगता है ना कि किसी प्रोड़क्ट की डिटेल पेज पर लगता है इसको ओपन करें बताता हूं कि आइस्क्रीम स्कूप का जो है ना मार्किट पेज ओपन होगा मार्किट डिटेल पेज होगा, आइस्क्रीम स्कूप, पुरी मार्किट ओपन हो जाएगी इसकी ना इरफन भाई, इंटर करते हैं अब जाएं आप उपर हिलियम टैन में जी अहां, वो जो एक्स्टेंशन है, एक्स्टेंशन में एक्स्टेंशन जी, इधर यहां इसपे पहले पेज उपन करें, अमजान का पेज उपन करें अब जहां पे वो अमजान का, आप जाएं इसमें, इसमें एक्स्रेय लगाएं फ़स्ट वान जी जैन भाई, बताईये गादरा अच्छ जी अच्छ जी इसमें सबसे पहले आपने इसको फिल्टर करना है, राइट साइड पे उपर ब्लू कलर का लिखा हुआ है, जहां पे 60 पटा सिटी लिखा हुआ है, इसको फिल्टर करें जाना एक मिने जैन भाई, पहले यह तो बताएं ना कि फिल्टर करना क्यों है जी जी यह ना बेसिकली जो एड्ज यह स्पॉंसर वाली जो होते हैं ना बेसिकली उनको खतम लेट साइड पे एस्पी लिखा हुआ है, जहां पिक्चर लगी हुई है, इसकी आपकी पिक्स लगी हुई है, प्रोड़क्ट की, इनके साथ 1, 2, 3, 4 नमबर पर जिदनी भी य हैं, इनके साथ S P का वर्ड लिखा हुआ है, नजरा रहा है, यह यह वाला, S P मीन के यह स्पॉंसर्ड हैं, यह पीछे को दस्वें पेज पे पड़ी थी और एमाजॉन जो है ना, उन्होंने एमाजॉन पर PPC चलाई और उसको फी दी और चार्जिस पे किये, जना मार्किट हैं के, और वो उनको स्पॉंसर्ड करके, कफालत करके, उनको धका लगा के इदर ले आया है, फस्ट पे, तो इसको हम सबसे पहले डेल करेंगे, क्योंके स्पॉंसर्ड वाली प्रोड़क्ट बीच में आ गई, तो हमारी जो स्टैट होंगी, वो गल्त हो जाएंगी, इसके हम फिल्टर लगाते हैं, इधर मैनुवली भी एक-एक को क्लिक करके कर सकते हैं, लाकिन आप फिल्टर में जाएं, उसी कीफ में जाएं, वो 60 by 60 के साथ, जी जैन भई बताएं आगे, ये नीचे लिका हुआ है, हाइड स्पॉंसर प्रोड़क्ट फ्राम रिजर्ट्स, सबस अब आपने देखा लेपसेट प्रोड़क्ट प्रोड़क्र फिल्टर वाला जो हैना वो खतम होगी हैं पर अब इसको इधर ही चोड़ दें अब इसको इधर ही चोड़ दें और जाएं क्राइटेरिया ओपन करें, मैंने सेंड किया आपको, इसमें एड्मेंट ग्रूप में पड़ा है. आप एड्मान में थे संद करेंगें शर्री बीवन में में करता हूं, मैं दौरा करता हूं. इसमें पड़ा उड्री ग्राइडिया, अने ब्लेट कर अधिक रडिए अंटिंग राइडिया होगा उपर वैसे कि अधर एक पूछ रहा था कौन पूछ रही थी क्या करवा जी सब्सक्राइब एक दफा करवाने जरन दुपारा एक्सपेंडर का आपके पास वह है लेप्टॉप है जल्डी से ऊज पटाने में ते तो समझ नहीं है। जो वीडियो रिकारद कर दिकें ना संफ म différence रुपारा तो पूलेगे वन चेनूट रूबते हैं। एवेज कने इसे कि स्कम पर वाथ को एक गया पर एन्हां पर एक गयाती है। आपके पास लैपटॉप है जा लो करें बैश सक्रीन शेयर करें और जहां मैं कहूं आप इदर इस स्टेप पर रुकना है तो हर स्टेप पर थोड़ा वखफा करना है आदा में लिए कहना मैं स्क्रीन शॉट्स लेके उन पर लिख कर डिटेल और सेंड कर दूगा सब वह इजी हो जाएगा सब के लिए आज तोर पर उन के लिए जिन लोगों पर पास लैपटॉप नहीं है जी जी क्राइटेरिया भी पड़ते हैं सेंड किया था मैंने ग्रूप में जी गौर भई गौर भई हैंड फ्री होनी चाहिए और आप शोर होते हैं है सर में मैं आज शोर से साइड में पर ठीक है करें जनाब शेयर और इसके बाद देखते हैं यह यह इंटेस को हैं सर दोड़ी बहुत चेंज है देखें न बई पढ़े न आपको भी दिये हुआ है दोनों है यह यूएस का उसमें है उपर USA का कलम ने पढ़ा था, UK का आज पढ़ेंगे उसी फाइल में है, उसको फाइल को उपर नीचे करते हैं, आप स्क्रोल डाउन करते हैं तो आपको नज़र आ जाता पूरी फाइल जो चीज बन्दा बेज़े उसको खंगाला करने अपकी हर चीज एड है जी बिल्कुल करें स्टार्ट गूगल में जाएं और सेजेशन एक्सपेंडर लिखें यह स्क्रीन किसकी शेयर आया है इस पान भी यह आप की है जी जी मैंने स्टाप कर दी है अज़ आपने स्टाप कर दी है चलो भई स्क्रीन शेयर करो भई गोर भई इंटायर पर क्लिक करें ऑपर जब स्क्रीन आएगी स्क्रीन जब उपर आईगी उसके उपर क्लिक करना है स्क्रीन के ऊपर और आपका शेयर का बटन बलु होगा एक्टिव हो जाएगा दैन आप उसको यूज करेंगे तो पर मिसल में होगी यह जी गूगल में जाएं यह गूगल में जाएं पर इसमें पहले बन जाएं यह सर पहले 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 यह सर है यह सर है यह सर आगी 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 है लेकर आगे नहीं हो रह सब्सक्राइब आप चलें उसमें जाएं गूगल में जाएं यह भी आपनेशन में जाएंगा यह जिए फिर यह जाएंगा यह जाएगा पहले यूपे की मार्किट वह जाएगा यह जो एमाजॉन सिर्फ होता है यह आपकी अमेरिकन मार्किट होती है यह ऐसे ही है कि आप अमेरिका में अमेरिका की मार्किट से सूपर बिसक्ट मंगवाएं अगर यूके बैठे हुए तो वो तो बड़े मेंगे पढ़ जाएंगे आपके यह सर अमाजॉन यूके शॉप शॉप इसको बिल्कुन नीचे है अमाजॉन डाट को डाट यूके नीचे लो प्राइस वाला नीचे इस से नीचे यह लो प्राइस येस अब यह अमाजॉन डाट को डाट यूके है अब यूके की मार्किट यह ठीक है जब सिर्फ अमाजॉन होता है सबसे पहले अमाजॉन अमेरीका में बना है तो वो अमेरicans मार्किट ओपन होती हैच इसके साथ कुछ नहीं लिखा होताए इस पर क्लिक करें पाकिस्तान को सर जी फिल्कुल पाकिस्तान हाँ यह ऐसे ही है कि हम यूके से कोई मार्केट मंगवा रहे हैं कोई प्रोडक्ट मंगवा रहे हैं पाकिस्तान लेकर यहां यह लिखे नीचे लिखा हुआ है इसी के ऊपर क्लिक कर दें नीचे जुनातर हाँ इसी के ऊपर बस अपलाइक करें उधर लंडन की लुकेशन आजाएगी यह यह जो आप मार्केट प्लेस जो कंट्री ओपन होता है उसी के किसी सिटी का आप जिप कोड देते हैं यह तर गिनमन की आउगी तर आपने किया था यह जाने किया था इस के साथ एसक के साथ अपने हैमर कड़ा है एक्सटेंशन जो बनी हुए है यह इसे पर कलिक करें नीचे है ठीक है यह पीन आप गूगल यह हो गया गूगल में जाए जी हसन भाई अकाउंट बनवाए हाँ हलियम टैन लिखे हसन भाई जैन भाई देखें जड़ा जी यह हीलियम टैन आप ओन करें लिए एक पैंच नीचे जाएं नीचे नीचे यहां पर देखें साइन अप नाव साइन अप नाव आ रहा है इसके प्लिक करें साइन अप के मैंने क्लिक किया सब अच्छा आपका पहले से बना हुआ है इसको सर मुझे एड़ करना नहीं हारा कि मैंने मुझे इसको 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 आपका अप्सक्राइब स्फिस्सक्राइब यह क्लिक करें अपिन करें इसको जाकर उधर से एक्स्टेंशन में से जाकर वह कर हैंपर हैमर में जाकर अब इसको पिन करें पिन को ब्लू करें यास यह चीज़ बस हो दिया और सर इसके लबाब और सर यह सर दो कने से लियम टैनर और इसके लिए जी एक्सपेंडर बस यह दो यह यह दो हाँ एक्सपेंडर सेजेशन एक्सपेंडर एमजी अमजोन अच्छा आप ऐसा करें जैन भाई जी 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 आप उसमें जाएं एक्सपेंडर एक मर्दवा इनको रिमूव करके और फिर दिखा दें स्टैप बाई स्टैप हिलियम टैन की सब को समझ आ गई है या कोई है इशो हिलियम टैन का काउंट बनाना है आपने और दो एक्सपेंशन लगाने तीन काम है ओवराल हिलियम टैन की एक्सपेंशन और दूसरी एमजी सेजेशन एक्सपेंडर की यहां पर देखने मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा सबको अगर नहीं हुआ तो मैं दुबारा से रिमोग करके करवा देता हूं अगर टाइम पीना माना बक्चेगा जी तो एडिया है उनको एक्सपेंडर करवा दें जी सर्व ओके ओके करवाएं भाई माइक मूट रखा करें फौरन माइक मूट लिया करें गोहर भाई जी चलें जी इसको रिमूव फरमाएं पहले और इसके बाद गूगल से ही स्टार्ट करें आपकी स्क्रीन स्क्रीन अपने शेयर करें जैन भाई अच्छा मैं करता हूँ एक मिनट मैं कर रहा हूँ और फिर देखते जाईएगा और आपको फिर उसका सारा स्क्रीन शॉट्स भी मिल जाते हैं यह ठीक आप करें यह ठीक जिए सर्ट disp झाल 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 फारुक भाई आवाज नहीं आ रही आपकी बोलेंगे तो आएगी ना काम चेक करें आप अच्छा बोलेंगे तो आएगी है बाद में मैं समझे श्याद मेरे रहीं के कोई प्रोब्म है आपके यह बता देंगे चल्दी किसमें स्ट्रेट के आप इस अपकी एक्स्टेंशन तो यहां जाका आपनी इस एक्स्टेंशन यह लिखा हुआ है जो हैमर बना हुआ आपकी डीपी के साथ इसमें जाकर इसको ब्लू करना पिन करना ब्लैक एड़ वाइट होगा इंकरेंगे तो यह पिन करेंगे उपर से राइब हो जाएगा यह देख पिन किया आगया एक मिनट में आए एक मिनट में आए एक मिनट में आए एक मिनट करें यह बनीड कर दो यह वाइब रूग भाइग वाइशना की दूरर की मास्ता ने झाल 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 सब्सक्राइब इसके बार कॉपी को फ़र सा आगे चलाएं, क्या रहा हूं पर बजब है? झालाएं, क्या रहा हूं पर बजब है? जी सर, अब आपके बास है, क्राइटेरिया और यूके का क्राइटेरिया जरा स्टार्ट करें, क्योंकि ये बेसिक की समझ नहीं आएगी तो फिर कोई फाइदा ही नहीं है, आगे ऐसे बागने का, बागी टेंशन ना ले, आगे दो चार दीन ने, इन्शालाओ उसमें आपका क्लियर हो जाएगा सब कुछ, ये निकल जाएगा, क्या कहते हैं, जी पढ़ें रिफान भाई, और वाकी किसके बास है क्राइटेरिया, जिसके आवाज सही है, जैन भाई आप पढ़ दें, हैसन भाई आप पढ़ दें, उसमें बेजा है मैंने, ग्रूप में बेजा है, और कि मैं परतों से, अब टापिक आगे का मकसद ये है, कि आगे ये जो क्राइटेरिया है, ये आपको जबानी याद होना चाहिए, कल तब मज़ा है, मतलब नेक्स जो हमारी क्लास होगी, उसमें जब ये याद होगा, तो फिर हम भागते जाएंगे ऐसे, बाकी कुछ चीज न जी स्क्रीन अपनी शेर करेंब्र 카र के मैं कार रहा हो, ओके सका ये क्राइटेरिया, क्रुबर ब before analysis नीचे नीचे अपना UK वाला पड़ा है तकरीब हम सेम सेम हैं वो पढ़ें जरा नीचला पढ़ें ऊपर वाला मने पढ़ लिए हम ज्यादा डिसकस करें UK मार्किट को तो हम कल उसको देख को आज इसको आज इसको बाउट करें जी ये बताते हैं साथ में उर्दू में ट्रांसलेट करके ये कहता क्या है आज इसमें ये कह रहा है कि आपने जो है एनलाइस करने हैं सर अचली मैं ये क्लियर नहीं हूँ अबी मैं अर्दू में नहीं बता सकूंगा ये मैं बता दो सर शोर ना आय तो फिर बताया अगर शोर आया तो फिर आपका बताना है अजी अभी शोर आ रहा है सर अजी अबी शोर आ रहा है पीच में इम्तियास वह आप समझा दें जरा अब फरुक साब बाकी बताव से उसकी वाज इसलिए नहीं आती है अचल का माइक भी ऑन है बाकी दो चार माइक ऑन होते हैं इसलिए उसकी वाज दब जाती है किताब बताएं मैं I just want to listen to people असल में मैं कल भी देख रहा था 47 बंदे थे और चार के साथ बंदे बहुत बहुत बाबाद करते हैं असल में सब को हिसा देना चाह रहे हैं भरुक सब मैं I understand your मैं चाहता हूं बाकी भी बोलें यस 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 मैं भी करता हूं बही बोले लेकिन कोई ऐसा बंदा जो बोले जिससे बंदे को सुनके टेंशन हो तो फिर शोर हो जिसको ज़्यादा गर्मी लगती हो वो कूलर के उपर माईक रखके बोले तो फिर मज़ा में भी नहीं आता ना यह मसला है बाकी कोई इस्टाम जी बिरेस्टाम आप जो जो चीज को आगे रखते हैं जो हम क्लाइंट को हम जब हंटिंग करके जब पूर्ड़ाइक उसको दे बिखाते हैंगे यह देखो हमने आपके आपके लिए यह प्रोड़ाइक हमने हैंट करके आपके लिए दिये तो सबसे पहले हम पिक्चर में उसको हम जो दिखाते हैं हम सब्कुट है सबसे पहले उसके टॉप पे लिख्धावय जंगल स्काउट एक्टेश्टिंशन जो है है उसको हम रिवीव दिखाते हैं कि विनिंग प्रॉडैक्ट आपकी कौन सी होगी विनिंग प्रॉडैक्ट वो होगी जिसमें आपके पास हजार रिवीव हजार रिविव कमज कम होंगे यह यूग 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 के लिए और सचेंड चीज़ उसका सर्च वाल्यूम कमज कम इसमें जंगल स्काउट का जब आप एक्स्टेंशन अपने पास डाउनलोड करेंगे अभी आपने हिलियम टैन कर तो एक्स्टेंशन डाउनलोड किया है इं एक्स्टेशन में हमारे पास स्टॉक स्टेट हैगा एफबी ए टूल किट है और MSZ स्काउट FBA कैलकुलेटर है और DS कुछ विईव यह तीन चार फ्री यह तो तीन चार जिस मैंने एक्स्टेशन के नाम लिए हैं यह फ्री हैंगे इसको हम इशादा आगे चाहिए इसे ही है अदील साब लेकिन हम यह चाह रहे हैं ना कि एक कुछ समझ लेंगे ना फिर वो आगे दूसरों को यूज करना मसला नहीं होगा यह नहीं होता कि मतलब एक बंदा अभी सिकलाई कर रहा है उसको जी अलाई से उतारें और महरान में डालने महरान से उतालके हारडी मे डालने तो यह सीन हो जाएगा जी बिलकुल यह है हमारी सवारी हैंगी बिलकुल यह बहुत इंपॉर्टन है जब एक गाड़ी ड्राइव कर लेंगे एक टूल इसके बाद उनको इन्शाललह सब की जो आना ड्राइविंग करवाएंगे नो टेंशन बाकी चीजें कोई खास होता है उसका 10th सेलर सेलिंग मोर देन यह टैन थाउजन डालर यह निकिए जो हमारे पास उपर लिखा बाता है हमारे पास जंगल स्काउट के रिपोर्ट के अंदर वो कस टैन टॉप टैन सेलर्ट जोंगे वो उनका रेवन्यू टैंस थाउजन डालर होना चाहिए और नूबर फ़ाइव पे नूट मोर दन थी इंट टैन अमाजन जो है वह थाईसज अज़ए जासेलर दिल साब आवाज चली गई है सर मैं सुना देता हूँ सर मैं बता देता हूँ जी अब्दुल्ला भई बता दे एक्सलिंग करें भो स्टार्ट से एज़ प्लीज अब्दुल्ला भाई एक मिनट ठैड़ गेगा ज़रा एक वेक्वेशन ले ले मेरा खाल अभी क्योंकि मेरा ख्याल है हसन भाई ने जो अभी हमें बता रहे थे स्टेप्स बिफोर एनलाइज मेरा ख्याल है हम अभी उनको जरा वो कर रहे थे कि लाइक दे फर्स, सेकंड और थर्ड वाला कि उसका एक्च्वल मतलब क्या है तो मेरा ख्याल है वो अदील भाई जो है वो एनलेसिस क्राइड एडिया पर चले गए थे वो थोड़ा कन्फीजिल हो गया उपर वाला वो स्केप कर ते बिल्कुल नतिया है एक बंदा कराए भई अब्दुल्ला भई आप करवा दें अब भी कौन करवाएंगे आप करवाएंगे आप करवाएं करवाएंगे अब्दुला भई जो एवरिज रिवियोस औप टॉप टेंज सेलर्स जो एवरिज रिवियोस हैं वो टॉप टेंज सेलर्स के जो होने चाहिए अब्दुला भई एक्सक्यूज मी एक्सक्यूज मी जो इन से उपर जो टॉप टॉप ट्री है ना उनकी बात कर रही है ये ये बात हासन भई हसन भाई स्क्रीन को थोड़ा से ना बढ़ा करें स्क्रीन को बढ़ा कर दें फुल कर दें ताकि एजी क्लेर हो जाए सबको साइट पे जो आइकोन आ रहे हैं ना इसको फुल कर दें आइकोन निकल जाएंगे आइम सॉरी मैं डिसकनेक्ट हो गया था चलो कोई मसला नहीं है अब्दुल्ला भाई करवाएं चले करियों चीक है जी यह तो प्रग्रिबन क्राइटेरिया हो चुका है हमारे पस ना अब अभी अगर हम हेलियम टैन पे हैं तो मैगनेट हेलियम टैन का कीवर्ड इसाज जो मैगनेट हैगा हम उसको स्टेडी कर लें अदेल भाई अदेल भाई अदेल भाई सोट भाई से शुरू करें अलिफ बे से शुरू करें हिलियम टैन पे ना जाए अभी इसी क्राइटेरिया को उपर वाले थ्री स्टेप्स आपने पहले छोड़ दिये वीफोर अनलेसिस जो है और इनको पेवर उर्दू में बताना है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है पितलेक है तो हमने ऊपर उपर याणि वो फिल्टर लगा हु में कि खिल बगता तो इस तरह से हमने हाई टूलो कर लेना है और नीश अगेंस्ट यॉर की वर्ड जैसे कि हमने आइसक्रीम स्कूप को हमने सर्च किया है अब उसके अंदर जी आइसक्रीम स्कूप के इलावा जी उसके अंदर कुछ और भी आ रहा है है तो हमने उसको कर देना है रभी तो अमारी हिर जो हमारी केटीगरी जो मैं Chall terrace कैटीगरी मैंने आपको दीए इस कैट इरिकार आपके पूटक निकाल कि यह तो आपने आपने और यॉज़ कर देना है और नंबर स्टैप पे ह circles को पाаем मैं कांट जो अगर उसके अंदर डुप्लिकेशन आ रही हूं तो हमने उस उस डुप्लिकेशन को भी जाए वो एवॉइट करना है यह तक्रीबन हम उसके बाद हम नेक्स जाएंगे फिर उसके बाद हम उसका रिव्यू देगे यह तो किसी ब्रैंट की तीन चीजे अकठी आ रही है तो उसको आपने एक कौंट करना है नहीं चीख है जी जी चीज चीज अ यह ठी ऐघ सेकंड वैड़ा है वह बाद की ह्Goldas a यह बना किंदे वह बना कर दार सकसराव कि जी जी ना टॉचवाइट यह पता दिया कि रैविन्यू है और इसका ठाउकर रेवन्यू क्या rate अब जो जिरू स हो रहे हैं सुनकू हस havoc करें और हमकफिन स्थिन कज़िए कि टूमुलह प्रवमुटिक रखी राविन्यू करें करें भाई करें हमसे क्रूछ पूछते हैं जब आपका नमबर लगा हुए तोआभ आपका है जी रहिवनियू जो यह टूटल रहिवनियू हमारे पास जो एवरिज रहि milligram you उस इस लिष ओस सेलर के आगे जो अगे आगे ning ِ commit Candle राइंगे तो है पर revenue आ जाता है। साथ से वह सौर्ट करें उसको कि जिसका उसका हाइस रेवनियु है तो वह सबसे हाइट लो आएगा कि जैसे इसका नारमली होता है कि हम कुछ चीज करीते हैं तो सबसे महिंगी चीज हम कर देते हैं कि टॉप यह फिर उसके बाद उसके लोर रेट प्याता जाए तो इसी तरह हमारे पास यू के मार्गिट के लिए हमारे पास जो इनेबलर की गाइडलाइन है उसके मताबिक तो इतना होना चाहिए लेकिन यह चीज आप यह हंटिंग का क्राइटेरिया पढ़ेंगे ना वो जब सोर्सिंग की बात आती है तो उसमें एफ बीए कल्कुलेटर हमने चला होना है और हर चीज देखनी है कि क्या कुछ होना है आपको इधर छोड़ागी है आप इसको कंप्लीट तो कर लें पर रहे हैं ला के बंदे इस इंक तो यह में यह कंप्लीट हो चुका है ना हो चुका है जैन साब देखें जरा अदील भाई एक मिनट बात सुनिएगा अद इसरे स्टेप से सीधे साथ में ट्रेंडी पे चले गए हैं नेक्स्ट अनलाइस के उस पर मैंशन किया हुआ है तो इसलिए थोड़ा से डिफिकल्ड हो जाएगा अच्छा मैं साथ-साथ पूछ के सबसे चलते जाए इरफान बई मैं बताता हूं सर इसमें सर एक्शली जो इसमें जो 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 जिस जिस बंदे ने प्राड़क्ट लगाई हुई है उस बंदे की सारी डिटेल वहां पे आ जाती है जैसे मैंने लगाई है मेरा रैविनु आजिएगा जैसे हुजान बैई ने लगाई है उनका आजेगा जो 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 बंदा वाँ पे सेल कर रहे है उससे सारी डिटेल वहां पे हमें मजूद होगी अब हमें क्या चाहिए हमें वो टाप टेन जो क्राइटिरिया है हमारा हमें टाप टेन चाहिए कौन से टाप टेन वो टाप टेन जो बहुत ज्यादा अमीर हैं जो बहुत ज्यादा सेल कर रहे हैं बहुत ज्यादा अच्छे लोग हैं हमने उनको चुनना होता है देखना होता ह यह क्या चीज मनले चीज आपना वह जो चूरन है कैसी बेच रहे हैं क्या क्राइटरज बात्या थूंट यूर इस खीज वह रख को सेल करें हमांन पर उसको हमने पिर आपको करे हाइड़् करना होता है जिसमें हमें फिर वहमें के रहनत पता चल अ है बिल्कुल ऐसे है जैन भई एक मिनट मेंन को दिखा दो करके यह अब देख आइस क्रीम स्कूप स्कूप लिखा हुआ है मैंने स्कूपर और अब मैं लगा रहा हूँ इस पर एक्सरे और फिर हाई टू लो कैसे करना है वो दिखाता हूँ जी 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 छी ठीक है यह अब मैं एक्सरे लगा रहा हूँ एक्शली यह ना प्रैक्टिकल चीज़ें होती है काफी कल मैंने काफी चीज़ें आप लोगों को बता दी है इसलिए कि वो समझ नहीं नहीं बताने में ऐसे ही जबके ने ने मैं कल बड़ा यगीन करें मैं फस्ट है मेरा प्रैक्टिकल डे था कल तो लेकिन यह है के थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि जो कंप्यूटर के साथ टच है ना बंदा इस फिल्ड में आने से पहले तो उसके लिए उसके लिए ऍयिशू नहीं है हम जो बंदा जिरौ है तो इसके लिए थोड़ी सी प्राप्लम जरूर होती है कि उसको अलिफ बे COMPUTER की नहीं पता उसको रिफ्रेश का पेस्ट का नहीं नहीं बता का PY का नहीं पता तो उस बेचारे को फिर क्या मतलब वो फिर ज़रा प्रॉप्रम के लिए बिलकुल ऐसे अब ये लेफ्ट साइड पे ये जहां करसर में गुमा रहा हूं जहां ये वन टू त्री लिखा हूँ है इसके साथ ये एस पी लिखा हूँ है पिक्चर्स के साथ इमिजेस के साथ ठीक ये 60 by 60 लिखा हूँ है रिजल्ट्स यहां फिल्टर में जाके कीफ में यहां जाते हैं आप हाइड स्पॉंसर्ड प्रोड़क्स फ्राम रिजल्ट्स इसको करते हैं चेक और अपलाय फिल्टर करते हैं तो आपके वो एस पी जो होते हैं उड़ जाते हैं जितने भी होते हैं इसके बाद जनाब आपने ये S पी उड़ा दिये और फिर ये हाई टू लो जो है से करते हैं, ये रेविनू है, ये रेविनू है गराफ के बाद, जे आपके जो प्रॉड़क्ट की पामिस्टरी होती है ना लकी रहें, उसके बाद ये आता है रेविनू, और revenue अब random खड़ा है ठीक है यह 10 41 परस्ट पर आ रहा है अब यह आगिया जनाब अब यह आगिया है ascending order में अब हमने करना है descending में यह ऐसे आएगा अब आगिया high to low यह निदे रेविन्यू पर आपने क्लिक किया है वेसी वेली revenue के word के ऊपर मैं cursor को ले गिया वो cursor मेरा hand बन गिया और hand को जब मैंने क्लिक किया तो वो जनाब उसकी जो थी इसेंडिंग उसने कर दिया उसको जी बिलकुल पहले random में खड़ा था फिर अभी ascending में आ रहा है अब यह हमारा high to low descending में आएका न उपर से नीचे जाना है तो यह हमारी high to low order हो गया कि 13,826 है फिर अगले कर रेविन्यू 9,168 आ रहा है ऐसे उपर लाई भी 8,474 ऐसे ही ठीक हो गया अब इस बात की समझ आ गई है साथ में चोटा सा एरो भी दे रहा होता है एरो बता रहा है कि अगर तो टॉप से लो जा रहा है अगर एरो नीचे से उपर होगा तो मतलब उसकी होगा सर्जी रहाजार आफ सो चब्यस ये कौन सा थिगर है मतली होता मेरे है एक मत में वो इतना कमाथ ने ये टोटल इंकम होगी सुर्ण अच्छा फिए मंत्ली से टो टने 17 मिनिट करें इये टोटल मंथ की सेल में शार रहा है इस में अब न को चुंब है मुझा यह लग रहा है कि मन्तली सेल मंध्ली राविन जनरेट हो यह यह मंध्ली होता है तक रिम यह सेल्स उनट भी तो इसको करके मेरा एक क्वेस्टन ले लिजेगा इसी पेज पेज पे रेलेमेंट है जी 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 सार इल्चास हुकम ओडर आडर तो यहां तक अगर क्लियर हो गया तो फरुक साथ बगर आप यह देखें ना इसी पेज को और से देखें तो पैब उपर लिखावा सर्च व एवरेज रेविन्यू पाउंड जुमें है सारा सत्रह सो नीस एवरेज ब्राइस पाउंड टैन एवरेज बी एस आर इसकी बेस्टेलर रेटिंग है एवरेज रेवियू यह जरा बता दें इस एक प्रॉड़क्ट का है जो हम सर्च कर रहे हैं या यह जो किस पेज़ पे सा ले लेटा है ना इनके टोटल उप नंबर यह टोटल नंबर है लाकिन हमने टॉप टेन का बागी लेकिए इधर से ब्रैंड चेक करना है ब्रैंड डॉमिनेशन यह ओगजव हो इप ब्रैंड ना हो इसकी मतलब लिमिनेंसी ना हो यह औगजो टाफ फाइव में टू टाइम जो पहले वाला क्राइट एरिया था पुराणा ना मतलब टाफ फाइव में कोई भी ब्रेंड टू टाइम ना जाए अगर तू दो दफ़ा आता है तो फस्ट फाइव में तो वो फार है उसमें जाते ही नहीं है अगर एमजोन आगी ना सर एपिटिशन आगी जो पर था जी बिलकुए जी और इसके इलावा आपका वो जब एमजोन अगर आ जाता है ने टॉप फाइव में टू टाइम और इसमें टॉप टैन में थ्री टाइम आता है तो उसको हम कंपीट नहीं कर पाते तो हम उसको छोड़ देते होते हैं कि अधर यह जो ब्रैंड ने मैं यह टू टाइम यह रिपीट क्यों होता यह है तो एक ही ब्रैंड तो उसका बार बार क्यों आता है ब्रैंड एक है लगन उसका इस वो स्कूप चेंज है ना आइटम डिफरेंट है यह अब देख ले एक मिनट यह इस को अपन किया और यह ओग्जो को अपन किया इसको लग में चलो एक मिन उसी में उपन हो गया आगे चला गया देखते हैं इसको आगे उसको अब समझ आई है जी सरे निए डिफरेंट यह यह जी यह 16 पांड़ 10 पांड़ 10.99 लामन यह 11 का यह 16 का यह यह प्रोड़क्ट में तोड़ दिफरेंट सहां जी वरिएशन है ना एक नहीं वरिएशन है उसकी इसकी ना यह वरिएशन है जी इसका नमबर हम देख लेए वहां जाके अगर यह पड़़ी है अन्दरों पर यह 16 पर ओगी दूसरे वाली इसलिए अलग नजर्रा आ Chures जी आगे कर चलें जी पढ़ें कहां पर थे आई टी लो तो कलेर हो गया ना जी सर्थ जी वो क्राइटेरिया उपन करें ना बागी कोई काम मुश्किल आगे नहीं है सिर्फ आपकी प्रैक्टिस है और जिनके बास लैपटॉप होगा बस सब को इन्शाला इदर प्रैक्टिस करवाएंगे और बागी जो लोग होंगे बगार लैपटॉप के वो लिख लेंगे तो बात खत्म फरुप साब ये जैन का तो काम है लैपटॉप का ही शुड़ अभी यहीं पर कोई स्कीम अनौंस करके सब को लैपटॉप दे क्या बात है क्या बात है इंजास बैई जिन्दा बात इंशाला दुरूप सर मैं एक्शली यहां पर को प्रमोशन तो नहीं यहां कि मैंने फरुप भाई को कहा हो था किसी स्टूड़न्ट को अगर उसमें यह होता है ना नो प्राफिट नो लास पे हम लोग कर लेंगा हम को अगर्दस कोई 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 इशु नहीं है जो भी चीज़ इनको अजिए करें जो दोस्त सुन रहें उनमें से कुछ अफोर जो कर सकें इस्टॉल्मेंट ताकि कुछ आपको भी फाइदा और अनौन को बहला करें लेकर निये को आपको इंस्टॉल्मेंट दे सकें अहां सरी है मैक अप पोइंस इसके बारे में न जी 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 साथ अपना फरूप साब मझे ये मैं ने भी लेना था मैंने जब लैप्टोप मझे तो कंपनी ने दिया हुआ था तो मुझे अल्टीमेटली खुद अपना लेना पड़ा तो मैंने दो के इस काम के लिए मुझे ये क्वेस्टन पूछना था कि मीनिमम रिक्वाइर्मेंट क्या है लैप्टॉप की ऐसा कंप्यूटर या ऐसा लैप्टॉप जो हमारा एक विये जिसमें सारे काम कर ले उसकी क्या स्पैसिफिकेशन होनी चाहिए और उसकी क्या कॉस्ट बनती है यह मेरकाल परुक साब बता सकते हैं या जैन भी बता सकता है फिर अकॉर्डिंगली प्राइस भी मेरकाल लोग बजाएगा बेतर बताएंगे जैन साब अई थिंक 30-35 तक हो जबरदस्त अगर 40 तक चलना जाए तो इसको करते हैं बेसिकली फ्री लांसिंग के लिए कौन सा यूज होता है या फिर यह हमारा जो वी ए के लिए वी ए के लिए तो हमें को नार्मल भी चल लेगा लेकिन फ्री लांसिंग में बहुत कुछ आ जाता है उसमें कुछ कस्टमर्स कहते हैं जी हमने ग्राफिक यूज करने ग्राफिकली उसमें भी मुसाफ्टियर करते हैं अड़ा फोड़ोशाप अड़ाव पसंदी करते हैं ना तो आपको गूगर पर पता चल जाएंगी और जो आपका सवाल है मतलब क्हातर अफिक एक कोरफाइब कर्समें एा डिल का ले ले लें या डिल खालेग और फ़ाइब आइज बिलिक अबुगबरै श्यविड भविभा पको अड़ाइट ताफय गर जाएंच की वि-टाफ अबीं और था ना जाएबिंधर यह जन भाई लगरें आइएंअ अड़ सब्सक्राइब नियु जनरेशन से लेके 11 जनरेशन तक जो मार्किट्स में लैपटाप भी अवेलेबल हैं अब दूल्ला भई आपके लिए इस्पेशली जो फौर जनरेशन का लैपटाप है न मिनिमम वह 38-40 तोजन का मिलता है बिलकुल ऐसी जिसमें अगर आप फिफ्ट जनरेशन पे चले जाएंगे तो वह 43-45 तोजन का मिलता है और अगर आप सिक्स जनरेशन का लैपटाप लेना है HDD अभी जो चल रही है वो है SSD तो आप कभी भी जब भी आप लैपटाप पर जैस करने जाएं तो आप कोशिश करें शापकीपर को दुकांधार को कहें कि भाई प्लीज हमें SSD हाड लगा के दे दें बेशक्त वह 128GB की ही क्यों ना हो उसमें क्या होगा जब आप अपनी ल लैपटाप बहुत अच्छा मिल जाता है जिसमें Core i5 थर्ड जनेरेशन का लैपटाप होता है उसमें 4GB RAM होती है 128 SSD होती है तो वह 30GB रेंज में आपको मिल जाता है जो कि आपका बहुत अच्छा यह जो हम यह पढ़ रहे हैं आपको तंग नहीं करेगा और लांग टाम चले मतलब 80% लोग उसको ही पसंद करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि दूसरी companies लिनोवो अब कुछ जियकों पर लिनोवो है ही नहीं है जैसे लाहूर की मार्किट गुजरावला में मौस्ली HP डेल को लाइक करते हैं कस्टमर्स भी फेमिल भी लेडिज अट जट सारे तो वह कहते ह लिनोवो का किसी को पता ही नहीं होगा कि लिनोवो भी एक ब्रैंड है जिनको पता है उनको पता है वरना मुसली हमारे जहनों में बैठा हुआ है HP और Dell को यह कुछ चीजे थी और अब्दुला भी नुज जनेरेशन का जो लैपटाप है वो वन लैक रुपे से ऊपर मिलता है जो 11 जनेरेशन का भी लैपटाप है आई 5 और आई 7 का तो जो आप ने बताया ना 50 का यह 60 का प्लीज उसका मुझे बताईए का जरू सकी जनेरेशन कोंसी है मैं आपको यह नहीं कह रहा कि मुझे आपको बेभी पता हो ज्यादा पता हो लेकिन मुझे क्लियर करिए का ला जाएं तो उससे जाकर बेशक बात करवा दें या उसका पिक्चर संड कर दें अगर आप मुझे से लेना चाहेंगे तो मैं फिर आपको डिलीबर जाहरे कर दूँगा उसमें जो लैपटाप बेसिकली करते नहीं कारगो वाले पिक ले उसमें बहुत अच्छी उसकी पैक कर पड़ता है अभी वज़ाना पड़ता है पांच वार उसके देंगे चार्जिस पड़ते हैंगे जी मेरी शॉप है जी मेरी शॉप है किदर कार गया हूँ गखट सिटी में शाहद आपने सुना हो ठीक हो गज़ा माला सुना आप अच्छा परुशाब आप इसलिए कही है प वो ही कह रहा हूँ कि हम लोग सारा कुछ की कर लेते हैं सीख लेते हैं तो हम लोग जो है न वो लैपटाप की बारी जोना हम कहते हैं यह तो बड़ा महिंगा है यह तो यह यह तो वह है बजट के मताब सबसे पहले हैं बजट देखना चाहिए और बाकी पाकिट देखनी है बस यह है कि थोड़ी बहुत बैटरी होनी चाहिए उसकी अब सब कुछ आपको वहां से मिलेगा लेकिन भी लेंगे बहुत कम मिलेंगे देखिए दो सर मैंने भी लिए सरच दिन में सर मैंने जनरेशन रिए सर अपके ख्रकार आई स्वेन ठीक है सर मुझे रुसर साट ज़बार मैं मिला है बिल्कुल सही है यही रेट है यही है बहुत अच्छा मिला है लेकिन इसका रेट भी किस एरिये से लिया आपने सर मैंने कराची से लिया अब कराची और लहूर का कमस कम बताऊं पांच सदार का डिफरेंड है अगर आपको वहां से 60 का मिले तो लहूर से वही चीज 65 की मिलेगी आपको जैक्सन मार्केट आना चाहें तो जैक्सन मार्केट के अंदर जो इसे से यू कैसे और वालिक जो मारे पस लैपकॉप आते हैंगे अभी तो इंपॉर्ट बन जागी तो अगर यहां पर कोवेट की व बने आते हैंगे पसे यह जदा ना तो यहां शुरू हो गई है तो दुसरा यह है कि मिरे पस दीलर हैं जो बंडम्डे वहां के एरिया द्व में किसी को कर चाहिए तो वहां से मैं क्या कहते हैं भारुग भाई डॉपशिपिग कर्वा सकता हूं मैं यहां डॉपशिपिंग तो वो होजेगा इंशाला जेनाब पैंडिंग करें अपना दाम करें आप इसको खतम करें इसको खतम करें इसको खतम करें और कल इसको लिक के लेकर आए जो मोटी मोटी तीन चार चीज़े हैं वो मैं मैसेज कर दूँगा आप लोगों को रेविन्यू और रेटिंग वगारा और वाकी चीज़ें दीग है तो उसको आप लोगों ने ये अब सबको मिल चुका है तो आप खुद भी पढ़ें और जो समझ नहीं आती बेशक मुझे इन बॉक्स करें गुरूप में पूझें गुरूप में रिपलाय नहीं मिलता तो मुझे इन बॉक्स करें मैं बता दूँगा फ्री हो के जिसको भी समझ नहीं आती इसके बाद जो है बागी तेन चार आ कल से मुराद आपको पता ही है ना कल से मुराद वो होता है कि चाए आगे 10 तुटियों आ रही है, एक week off आ रहा है, तो अगला जो next working day होता है, working day, on day, तो वो आपका जनाब next कल होता है, आप इसको कल पढ़ें, अदील इसको खतम करते हैं, और search volume बता दें, क्या होता है, जी करें, इसको खतम करें आप भई, जी, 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 मैं करता हूँ, इस पर्टिकुलर को कितना, कितनी audience search कर रही है, कि आईस्क्रीम, फूब कितने लोग लिख रहेंगे, यह search volume कहलाता है, तो यह हमारे पास बताता है, कि बाई, कम से कम 25,000, 50,000, जैसे जो ग्राव बनावे, 25,000, पिच्टर, सौ, यानि कि वो, यह वो हजार हैगा, कितने हजार लोग, 25,000 लोग, आईस्क्रीम स्कूब को लिख रहेंगे, यह जीज़े, अब तो यहाँ पर जो क्राइटेरिया हमारे पास दिया वा है, हम, क्योंकि हम अपना आइस्क्रीम स्कूब मार्केट में बेचने जा रहे हैं, तो कम स्कम मार्केट में जी, 6,000 की audience, demand होनी चाहिए, कि 6,000 लोग, वहाँ पर, यानि कि खरीदने के लिए बैठे में, आइस्क्रीम स्कूब, यह साजी जो सर्च वोर्यम लेखा है, यह इस पर होगा कि यह कीवर्ड कितनी दफ़ा यूज किया गया है, यह कीवर्ड सर्च वोर्यम होता है, जी, जी, वही बात है, आप लोग इसको क्राइटेरिया को याद करें, दो-चार चीज़ें मेजर मैं कल बेज दूँग, आप लो जाएं आप ज्यादा, बस ट्रांसलेट करें उस रहो को, जो सेंटेंस पढ़ें उसको ट्रांसलेट करें, नेक्स, नमबर एट पॉइट पे जी, इस सीजनल ली होने चाहिए, और यानि कि इस चाहिए, और नमबर नाइन पॉइंट पे वेट, नो ओवर्साइज, नॉट मो अब प्वर्ट जो हमार पास एव टॉप टें सेलर्स पी जो है वो प्रॉड्यक रेटिंग जो है वो पॉइंट रेटिंग वैफ पॉइंट वह होनी चाहिए, मिनमार चाहिए, नहीं जो है चाहिए, पॉइंट पॉइंट इसको रेट किया है, यानि यह 4.2 इसको जिस जिन सेलर को फोकस कर रहे हैं गे उसकी आगे कॉलम में अमारे पास लिस्टिंग लाइफ लिखी होती है जी इस डेट को जी इस पे लिट्स किया एगा तो ये कमसकम हमने उस वैलिड सेलर को देखना है गा जो चे महीने पहले से बेच रहा है गा और वैल्यू एडिशन इफ एप्लिकेबल एड़ लो प्राइस प्रॉड़क एड़ एडिशन अप्टू कॉस्ट ऑफ वन यूसजी जो मुसमें अपनी प्रॉड़क के अंदर और वैल्यू एड़ करना चाह रहे हैंगे जैसे का लकल हमने इसकी बात की थी जैसे कि कोई बंद तो इसके अंदर वैल्यू एड़ कर रहे हैंगे जी मैं शाइनल भी बेचेंगा इसके साथ तो उसने एक वैल्यू एड़ कर दी जो वह वैल्यू कितनी होनी चाहिए कम असकम वन यूसटी यानि एक डॉलर की वो कम असकम होनी चाहिए इसकी 157 रूपीज एक डॉलर आजकर चल आएगा तो यह बारा पॉइंट है यह बारा पॉइंट को याद करने इंशाललह जब हम और नीचे हम जब आजएंगे तो प्रोड़क्स टू आवाइड हमने यह कुछ प्रोड़क्स हैंगे इनको हमने आवाइड करना है यह बहुत भारी बरकम जो आई वो ओर साइज जो बारी प्रोड़क्स है हमने उसको बेशना और एजली ब्रेकबल इलक्ट्रोनिक चीज़े हो गई ग्लास हो गईरा की चीज़े हो गई जो असानी से तूट जाएंगी तो हम उसको मार्केट में नहीं लेके जाएंगे जी वो तूट जाएगी हमारा नुकसान हो जाएग क्योंकि लीथियम पैट्री अगर एक जगा जादा मिकदार में रखी होती है तो खराब होने का खत्रा होता है तो आस पास की दीगर प्रोड़क्स को भी निक्सान बचा सकती है तो इस वजह से इसको जी इसको इसको आवाइट करना है हमें और रिस्ट्रिक्टिट का वह हमें उसको आवाइट करनी है ग eerप बेबी पॉड़क्स वगर उसको रिलेटिट हो गया हम और नो पेटेंट भाटां हमने अवाइट करनी है गया इसरपूशानव पेटेंट रागया और यह पर यउतिलिडी पेटेंट अगया अगया ङ texto थोड़ा-ठाम हम उसके उसके सेल कर सकते हैंगे पट एतियातन ये ये गाइडलाइन ये ये कि हमने उसको एवाइड करना आएगा थैंक यू सर मेरा एक सवाल है आप जो लिस्ट के थू जा रहे थे वो आप 1, 2, 3 के बाद आप सीधा 8, 9, 10, 11, 12 पर चलेगे पर इसमें 4, 5, 6, 7 जो है आपने कंप्लीटली छोड़ दिया अगर आप उसको जड़ा एक दफार गो थू कर दें प्लीज चलें बिखा दें आपके पास है क्राइटेरिया आप पड़े मैं बताता हूं जी सर एक सक्ड़ मैं कोल रही हूं सर नंबर 4 पर लिखावा है रेविन्यू 10th, सेलर सेलिंग मोर दन तन थाउजन डॉलर 15,000 तो प्रेविन्यू 10th, सेलर सेलिंग मोर दन थाउजन दॉलर इनका रेविन्यू कम इनों ने जितनी भी टोटल सेल कर दियागी और मसलन कि उनोंने कम अशकम पंदरह सो सेल कर दिये, पंदरह सो आइटम ने इनोंने आएस के मिस्कूप बेश दियाएगा तो इनका रेविन्यू कम इसकम 15,000 डॉलर होना चाहिए तो वो हमारी यानि कि वो प्रोड़क हमारी पास विनिंग प्रोड़क के लाई लिए अदील भाई मेरे ख्याल मेरे ख्याल में ये जो कह रहा है कि जो दस हमने से टॉप टन लेने ना उसमें जो दसवां सेलर ना जो सबसे आखरी सेलर है उसकी जो रेविन्यू ना वो 15,000 होना चाहिए कम उसकम एक आईडियल प्रोड़क कौन सा नंबर है एक से दस्ता कर एक से दस्ता कर होना चाहिए टॉप टैंथ कॉमने देखना है टॉप टैंथ का मतलब होता है जो अफनी पहले रेविन्यू को सॉट तो लो और थन टॉप टैंथ को देखनान नंबर कॉन से है आप टैंथ को अनॉीड यह सर्ट नंबर फॉर सार्च नंबर पॉर पंद्रह थाउजन डॉलर लिखाओ है यहां पर जंगल स्काउट और एक्टेंशन में उस पाइब यह नहीं होना जो इसका यह मतलब है इससर में समझाता हुँ इसका यह मतलब है जो आपकी Top 10 Cellars जो और यू इसमें के बैठा जाएगा इस में बनोच दोज भिलकुल, है यहांब। दोजाओंद से जादवना चाहिए। जिया जी बिलकुल, अवरेज टेन ताउजंड से जादवना होना होना काई यहांब। समय नहीं आ रही है। 15,000 जी वो 10,000 जी है, UK न का है। और अम यूके का पड़ देख जी आगे जागे जाए अबर फाइफ पॉइंट हमने पड़ दिया था है वैसे आरमदुललही कल भी हमने पड़ा है कर दिया अच्छी बात जैननशीन हो जाएगा Amazon as a seller not more than 3 in top 10 Amazon खुद अपना जोए हो प्रोड़क्त खुद ना बेश रहा हो Top 10 की जब हम Top 10 में 3 टाइम Top 10 में 3 टाइम ना आए 3 टाइम या 3 से more than 3 टाइम आता है 3 टाइम भी आए तो हमें छोड़ देना चाहिए किमकर Amazon है जी जी इसमें Amazon डॉमिनेंसी भी आ जाती है और ब्रेंड डॉमिनेंसी भी आ जाती है को कोई एक ब्रेंड Top 10 सेलर्स में 3 से ज़्यादा बार ना सेल कर रहा हो या Amazon भी अगर आता है तो Amazon भी 3 से ज़्यादा बार ना एक बार आजा है ठीक 3 बार आजा है वो भी ठीक है है लेकिन वो जान नहीं चोड़ेगा क्योंके अमाजोन है न यह तो देखें चलो कोई थर्ड पार्टी हो कोई और सेलर हो तो फिर उसको बना देख सकता है अगर वो फोर टाइम है तो देन बना नहीं जाता वरना अगर अगर अमाजोन हो तो उसका फिर आप रेविनु देख I mean जी को बोले ने जी राभिया बोले थरा जी सर यह बस आप अब क्लियर है जो वह फूर्थ फिफ्ट एंل यह जो थो हरा सब करा रहा क्ए उसमें टाप 3 तेन अकटः तो तो वह समझ नहीं आ रही थी फर आप काफी क्लिर है थैंकियो सो मैच जी शालो इन्चालला मजीद सुबह मैं आपको बता दूंगा दो चार पॉंच चीजे हैं में में जिनको हमने ज्यादा उसको देखना है बागी गूगल ट्रेंट को भी नेक्स कलास में देखेंगे और बकाइदा प्रॉपर चलेंगे तो सब ने अपनी एक्स्टेंशन वगरा हर चीज लगा के लाफिज वगा शुम्या लाफिज वया खर लाफिज एला खर लाफिज। झाल झाल